बीजून दो हजार एक्टिस को यूपी पुलिस की ATS यानि की एंटी टेरी स्क्वाड ने उमर गवतम और जहांगीर काजमी को अरेस्ट किया। उन पर यह आरोप लगाया गया कि दिल्ली के जामिया इलाके में जो IDC है यानि की इस्लामिक दावा सेंटर है वहाँ पर ये एक रैकिट चलाया करते थे जिसमें ये लोगों का जो धर्म है वो चेंज कराया करते थे। रैकिट के चीफ थे। तो जानते हैं ये पूरा मामला क्या है इस पूरे मामले में क्या-क्या बाते सामने आए हैं इस बारे में आज हम इस वीडियो में बात करेंगे तो चलिए शुरू करते हैं। से बिलोंग करते थे। इनकी पतनी बताती हैं कि जब ये शाम प्रताब हुआ करते थे तब ये बजरंग बली जी के बहुत बड़े बक्त हुआ करते थे। हर दिन यानि कि हर मंगलवार और हर शनिवार ये मंदिर जाय करते थे, पूजा पाठ किया करते थे और प्रशाद चड़ाय करते थे। 1984 में जब ये अपनी पढ़ाई को लेकर पढ़ने के लिए उत्रा घंड के पंत यूनिवर्स्टी में गए, वहाँ पर इनके हॉस्टल में जो इनका रूमेट था वो था मुस्लिम जिसका नाम था नाजीर और वो इन्हें हर हफते अपनी साइकल पे मंदिर ले जाय करता था और एक दिन शाम प्रताप ने अपने दोस्ट से यानि कि अपने मुस्लिम फ्रेंड से ये पूछा कि तुम मुझे एक बात बताओ कि इतना डेलिगेटली तुम मुझे हर हफते मंदिर क्यों लेकर आते हो जबकि तुम्हारा मंदिर से तो कोई लेना देना है ही नहीं तब यहां पर नाजीर ने जो जवाब दिया उस से इनकी पूरी की पूरी जिंदगी बदल गई नाजीर ने का कि मेरा धर्म मुझे ये सिखाता है कि मेरे हक में जितने भी लोग आते हैं मैं उनकी देख बाल करो और इस जवाब के बाद शाम प्रताप की जिंदगी बदल गई और उन्होंने एक महीने के अंदर कुरान, बाइबल और गीता ये तीनों पर डाली। उनकी बीवी बताती है कि इसके बाद उन्होंने ये तै कि वो अपना धर्म परिवर्तन करेंगे। यानि कि अपना जो religion है वो change करेंगे वो convert करेंगे इसलाम में और उसके बाद उन्होंने इसलाम जर्म को अपनाया और मुस्लिम हो गए और शाम प्रताफ से कहला है उमर गौतम उनकी बीवी ये भी बताती हैं कि 2002 में जब वो दिल्ली आये थे तो उन्होंने IDC यानि कि इसलामिक दावा सेंटर की स्थापना गीती यानि कि उसको सेटप किया था और इसमें जो भी ऐसे लोग सामने से आते थे जो अपना जो धर्म है वो change करवाना चाहते थे इसमें उमर आरोप जो है वो बे बुनियाद हैं सरसर जूटे हैं जहां मैं आपको उतादू कि पुलिस ने ये भी आरोप लगाया है कि इस रैकिट की जो funding होती थी इस conversion रैकिट की जो funding होती थी वो होती थी ISI के तुरू और इस आरोप को उनकी पतनी ने सीरे से नकार दिया है उन्हों जो fund आता था IDC का जो fund आता था वो उनके दोस्तों से उनके रिष्टेदारों से और उनके वेल विशर्स से आता था जो वो उने support किया करते थे और उनी के fund के जरीए IDC चलता था यहां मैं आपको बता दू कि 21 जून को जो press conference हुई थी उसमें प्रशांत कुमार ने बताया पुलिस को इस रैकिट के बारे में तब पता चला जब वो एक case की investigation कर रही थी और यह case जोड़ा था गाजियाबाद के डासना जिले से जहां पर एक मंदिर है जिसमें जो दो मुसलिम थे उन्होंने अपनी identity को हिंदू बता कर उस मंदिर में प्रवेश किया और जब पुलि है वो इस रैकिट तक पहुंचे और इस रैकिट में जुड़े सभी लोगों को गिरफतार किया गया और अब उन पे कारिवाई की जा रही है यहाँ पर पुलिस यह भी बता रही है कि यह जो उमर गौतम है इनका जो connection है इनका जो network है वो देश के 24 सेट्स तक फैला हुआ मामले में अच्छे से नजर बना कर रखी हुई है बड़ी करीब से वो इस मामले को देख रहे हैं और उनका यह आदेश है कि इस मामले में जो भी दोशी है उसे कड़ी से कड़ी सजा और कड़ी से कड़ी उस पर कारेवाई की जानी चाहिए और उन्होंने यह भी बताया कि इस मामले को लेकर हमारे हाथ में कई डॉक्यमेंट्स लगें और एक रजिस्टर तो ऐसा है जिसमें उन सभी लोगों के नाम, पता और बहुत सी डिटेल्स शामिल है जिन लोगों ने अपना जो धर्म है वो चेंज करवाया है पुलिस के मताबिक ये जो रैकिट था ये ज़्यादातर महिलाओं, गरीबों और मुक बदीरों यानि कि जो बोल सुनने हैं सकते उनको टार्गेट करता था उनको बहला फुसला कर, उनको पैसे देने की लालज दे कर, कभी कबार उन पर अत्याचार करके उनका जो धर्म था वो चेंज कराया करता था साथ ही जो उमर गौतम है उन पर ये आरूप भी लगाया गया है कि उनकी जो स्पीचिस हुआ करती थी जो बड़े-बड़े इवेंट्स में देते थे, कॉलेजिस में देते थे, स्कूल्स में देते थे उसमें वो नौजवानों को अपना धर्म चेंज करने के लिए बोला करते थे यानि कि एक संदेश दिया करते थे कि वो इसलाम धर्म अपना है और इसके चलते भी उन पर कई आरोप लगाए गए है हाला कि इन सभी आरोपों को जो उनके परिवार वाले हैं यानि उमर गौतम के जो परिवार वाले हैं उन्होंने सिरे से नकार दिया है उनकी पतनी उन्होंने का यह हम भी जानते हैं और आप भी जानते हैं कि कुरोना काल में जो सरकार है उसका कितना बड़ा failure रहा है और उसको छुपाने के लिए और लोगों का उस failure से ध्यान हटाने के लिए वो अब उल जलूल की news जो है वो लोगों को दिखा रही है जिसका कोई सरपैर नहीं है यानि कि उनका मानना है कि उमर गौतम जो है वो जबरदस्ती किसी का भी धर्मांतरण यानि कि जो धर्म है वो चेंज नहीं कराते हैं इस पूरी कहानी में जो दो पक्ष है एक पक्ष है पुलिस का और एक पक्ष है उमर गौतम की फैमली का इन दोनों पक्षों की जो बाते हैं वो मैंने आपके सामने रखी, अच्छे से रखी, अब आपका इस मुद्दे को लेकर क्या पक्ष है, आप इस मुद्दे के बारे में क्या जानते हैं, क्या बताना चाहते हैं और आपकी क्या राय है, यह हमें कमेंट सेक्शन में जरूर ब झाल झाल